आज की इस समिट में मंच पर पदारे हुए हमारे सभी अथितिगण और समिट में भाग लेने वाले सभी साथियों सबसे पहले मैं Economic Times को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने हम सब को एक जगे बैठ करके इस टोपिक पर सोचने के लिए एकत्रित किया तो मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद Economic Times को कि सारी सेर की टीम को आपने एक जगे बढ़ाया और देश के विभिन एक्सपर्ट को यहां बुलाया केरला से हमारे साथे आये हैं पूना से हमारे साथे आये हैं तो पूरे देश में अर्बन मोबिलिटी को ले करके क्या नवाचार हो रहे हैं किस तरीके से अर्बन मोबिलिटी को हैसल फ्री मनाया जाए किस तरीके से हम अपने घर से ओफिस जाने में जो घंटों व्यतीत करते हैं वो समय कैसे कम किया जाए ये सारी बाते आज इस समिट में हम करेंगे मैं पूरा आपका ब्रोशर देख रहा था कि अर्बन मोबिलिटी के जितने डिपार्टमेंट है वो सब को आपने यहां एक मंच पर एकत्रित किया और सब अपनी अपनी बात यहां शाम तक रखेंगे मैं बेसिक बात करना चाहूँगा कि आदमी सेहर में क्यूं आता है यह तीनों ही लोग सेहर में रहते हैं तीन ही केटेगरी में बाढ़ सकता हूँ नोकरी पेसा के लोग ज्यादा दर उसके बाद बिजनिस के लोग मेजरिटी में और उसके बाद मजदूरी के लोग और वो तीनों ही केटेगरी के लोग जरूर है कि अपने घर से बाहर जाना पढ़ेगा इसा नहीं हो सकता कि वो अपने घर में बैठे बैठे अपनी आजीवी का पूरी कर सके तो उसको mobility के जरिए अपने घर से बाहर जाना होगा अब जब घर से बाहर जाने के रास्ते क्या है तरीके क्या है वो हमारी इस summit का टोपिक है पहले अगर वो मजदूर है तो नजदीक अगर उसका इस्तान है तो पैदल जाएगा जोकि संभव नहीं आज के देट में शेर में डूसरा वो cycle से जाएगा अब आपने पता नहीं देखा नहीं देखा मैं गाउं से भी आता हूं और शैर में भी अब रहने लग इख गया हूं बीस-पचिस साल से जितनी भी सहर की भी मज़ूर अपने देखा ने देखा मैं करीब महीने में एक दू बार देख लेता हूं तो वह जितने भी मजदूरी कत्रित होते हैं आपका विध्यान अपनी साइकल से आते हैं तो छोटे वरक के लिए गरीब आदमी के लिए अर्बन में मोबिलिटी का पहला साधन क्या हुआ साइकल अब यह बिड़मना है को साइकल चराय कहां जगे कहां वो सारी चीज़ें हम इसमें डिसकस करते हैं लेकिन अर्बन मोबिलिटी का पहला साधन हुआ गरीब आदमी का साइकल उससे थोड़ा सा मीडियम क्लास में आया या थोड़ा सा उसने चोटा मोटा धंदा करके अ और मोटर साइकल टूवीलर अब टूवीलर की अपनी समश्याएं अपन इसमें देख रहे हैं काफी है और जैसे वह टूवीलर पर आता है उसके बाद उसको थोड़ी सी अगर आर्थिक आलास उदरते हैं तो आ जाता है फोर वीलर चार पए एक ही गाड़ी घर में एक साइकल से मोटर साइकल मोटर साइकल से कार आई और उसके बाद अगर इन चीजों का जिसके पास नहीं है वह कहां जाए वह जाए पब्लिक ट्रांसपोर्ट में उसके लिए पहले हमारे जैपूर की बात करें तो एमडी साब बैटें जैपूर बस सर्विस उसके बाद प्राइवेट लेकिन पब्लिक की काम आ रही है सिटी बसेज जैपूर में सिटी बसेज आपने देखी प्राइवेट सिटी बस एक तो है सरकारी सिटी बस एक प्राइवेट सिटी तो यह हर सहर की कहानी है जैपूर की कहानी नहीं इंडिया के किसी भी सहर में चले जाए जो तो है बेसिक उसके बाद घर में ज्यादा कमाई हो रही है तो एक घर में पहले एक गाड़ी आती है फिर मिया बीबी की अलग अलग गाड़ी होती है फिर बच्चे कमाने लगजे तो बच्चों की अलग गाड़ी होती है हला आती है अगर एक घर में कई जगे तो ऐसे जो आदमी तो है चार और गाड़ियां कितने होंगी आठ भी हो सकती एक अद्मी चार गाड़ी हाढ गाल्य आठ गाया होता है तो हहलें कि भГम बीनिकाँ अब सहर में जैपुर में दो मैं दो एक परसेंट लोग भी नहीं हो गें से और किसी भी सहर में नहीं होगे एक परसेंट से ज्यादा जो जितने फेमेली मेंबर उससे डबल गाड़ी रखें यहां रखें लेकिन फिर भी जमाना आ गया है कि हमारे हैं जैसे ही अग जैटरी कार भी रखेगा तो ऐसी आलात भी है कि एक घर में चार आजमी और गाड़ी पांच या छे तो ही है कई लोगों को मैं जानता हूं जिनके पास यहालात है अब आती है उन गाड़ियों के बाद आप जहां काम करने जा रहे हैं जहां व्यवसाय करने जा रहे हैं जह कोई सी भी जगे अगर आप जा रहे हैं तो आपको जाना तो सड़क से पड़ेगा तो सड़क की चोड़ाई क्या है जैपूर में जेलेन मार उनीस सो नब्बे नवासी में मैं पहली बार आया था तब देखा था और आज देखें आप ये अच्छी बात है कि सरकार ने उसको पहले चार लेन का था पहले दो लेन का था फिर चार लेन का और आप आसे जेलेन की बात करें तो आठ लेन का हो गया और आठ लेन भी शाम को आप में से अगर कोई लोग ओफिस होड़ करके इस एरिया में आते हैं तो OTS चो रहा है आपने देखा है किते लोगों ने देखा काम है कि कैसे हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर जाएं बहुत मुश्किल है अगर हम किसी आजमी को यह कहें कि तेरे घर में चार गाड़िया है और तू बस से जा के संभव हैं बिल्कुल नहीं है लेकिन यह हो सकता है यह हो सकता है आपने दिल्ली का उधारन देखा या नहीं मैंने देखा है 1991 में मैं पहली बार दिल्ली गया था और जब लाल बसे होती थी UPSC के इंटरिवू देने के लिए गया था पहली बार ही तो उस दोवाने में दिल्ली में उन लाल बसों में लटक करके हम जाते थे UPSC साजा पूरोड साजा रोड का नाम साजा क्या नाम भू देख रहे हैं कि मेटरो ने दिल्ली की life बदलती अगर मेटरो आज दिल्ली में बंद हो जाए तो आप सोची क्या कियों सो जाए किया हंगामा जाया क्या हालत खराब हो जाए तो जैपुर। सोरी दिल्ली को अगर आप Urban mobility के उधार्ण में देखे जाए तो मीरे खुद के अ बिखन से राहत मिली है वो सिर्फ और सीर्वन और मोबिलिटी से मिले और भो भी पप्लिक ट्रांसपोर्ट से मिले तो ये बड़े सहरों की एक मेहती आवशक्ता हो गई है कि किस तरीके से हम उसको पब्लिक को एक्सेस देवें जैपूर की बात करें हम जैपूर का जो कॉंसेट बनाता मेट्रो का हम सब अजिताब भी मेट्रो में रहा है मैं भी थोड़े दिन अभी पांच-छे मेने रहा हूं करें रहें जैपूर की मेट्रो की अगर सबसे अगर नहीं करेंगे तो हमारी सबसे बड़ी दिकत बनी रहे अभी इसउजय अ लग ताइम है क्या चीजे कीसे होती है सब के सामने कई बाते बोल सकते हैं कई बाते नहीं बोल सकते लेकिन ये इस हैर की नीड है कि मेन रोड को जब तक हम उससे कवर नहीं करेंगे जब तक हमारी मेट्रो सक्सेस्फुल होना संभावित नहीं लगती एक दूसरी बात आई थी आपने देखा हुथा दोजार साथ आठ में साथ 10-11 तक चली थी BRTS बड़ा अच्छा कॉंसेप्ट था कॉंसेप्ट में कोई कमी नहीं आज भी BRTS जो हमारे जैपुर में बनी हुई है आप एहमदाबाद की BRTS को जाके देखिए साथ मैं पुने गया नहीं हूँ लेकिन पुने में भी मैंने सुना एक साथ BRTS आप बताएंगे कि बहुत अच्छा सक्सेस्फुल मोडल है जैपुर में एनिहाओ वो उतना सक्सेस्फुल मोडल नहीं हो पा रहा है जब उसके कारण तो बहुत हो सकते हैं हर अच्छा बात करते हैं उसको हटा दिया जाया उसको रख दिया जाया उसके क्या है वो एक अलग डिपेट का इश्यो हो सकता है लेकिन वो एक जैपुर के संदर में बात करें तो वो भी एक मुद्दा है तो दूसरी बात मैं कहुँगा कि अर्बन मोबिलिटी के के लिए आपको जो हमारी बसेज हैं जेपूर बस सर्विस उसका बेड़ा भी हमको बढ़ाने की बहुत आउशकता है जैसा कि अजिताव ने आते ही बड़ा प्रस्ताव भेजा है सरकार को मुझे लगता है कि जल्दी उसमें सैंक्सन आनी चीए हो फुली हम आशा करते हैं ले जब मैं तुपुनिस्तान जब मैं 1989 में पहली बार जैपूर में करने आया था तो आपको पता है जहां नहीं तरही लोगों को होगा जो जैपूर में रहते हैं सभी लोग यह बठे हैं एक तीन पर यह का टेमपू चलता था आगे सवारी बढ़ती तेर पीछे उसमें लंब पांच इधर होती थी पांच-दस सीटर होता था और दो आगे बारा सीटर टेमपो होता था बड़ा सा अब तो देखा ही नहीं मैंने तो नहीं देगा उसको सड़क पर अपता नहीं मैं रखना चीज़ों को कहा से कहां तक बढ़ी है यातरा उसका जो धुआ निकलता था ग गाउं की बसें देखियोंगी नहीं गाउं की जीपें गाउं मैं आज भी जीप देखियोगी वो जीप की हमारे ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट सेंक्षन देता साथ सीटर बारा सीटर और साइट पच्ची से नीचे कोई नी जाता मैं बस में भी बैठा हूं आँ कि बरात की बस आप देख लो तो आपको रियल मोबिलिटी का पता लग जाएगा आज भी आज भी अगर ट्राइबल एरिया में आप उदैपुर डूंगर पूर बांसवाड़ा वहीं मिलेगी ज्यादार पस्टिम्रास्तान में भी एक दो बार मैंने बार्ड मेर जिसल मेर में देखी है लेकिन आप जैपुर में कम हो गया है या तो हमारे सिस्टम का डर है या पता नहीं जो भी कह सकते हैं लेकिन जो इंटीर एरिया रूरल एरियाज में एक सहर से दूसरे सहर में आप बस में बढ़ेंगे आप खुच सोचेंगा कैसे बढ़ सकता हूं मैं बढ़ने को विल्कुल है तो लटक करके पीछे का वो जो जाड होता है जिसमें लटक बेठते हैं वो लटक करके दोनों हातों से मैं अठाइस किलोमेटर सलागा तो वो भी एक ट्रांस्पोर्ट का सिस्टम चल रहा है अब मैं आता हूं में बात पर कि सहर के इस अर्बन अर्बन मोबिलिटी के लिए बस सेल्टर बस डिपो इनका प्रावदान होना चाहिए और यह बताते हुए खुसी है कि हमने उसमें यह प्रावदान डाल दिया है कि अब आगे सी जितने भी राजस्थान के मास्टर प्लान बनेंगे उनमें समय यह पब्लिक ट्रांस्पोर् लोडते हैं मेंडेटरी है तो जब पार्क मेंडेटरी है माल लीजे घूमने के लिए तो जाने के लिए पब्लिक ट्रांस्पोर्ट के लिए भी कोईन कोई स्थान आरख्षित होना चाहिए कल की मिटिंग का ही मैं अवाला दूं कि हमारे एक इस्व चल रहा है कि साब जितन केंप को भी हमने देखा हुआ है मैसे अज भी देख रहे हैं सिंदी केंप की हर बार बात हैं चलती है कि चारों दिसाओं में या पांचों त्शेओं में रोड से जैप्र께 अग्रारोड है ढीर और भीकाने रोड अजमेर रोड ये साइब में्रोड है giving आपको पांच रोड या अजमे रोड से उसको आगरा डिली रोड टोंक रोड जाना कहीं भी एक दूसरे को जाना है तो वहां हमारा सिटी बस चलना चिये सिटी बस ऐसा होना चिए जैसे वह फॉत्रा रेंब करके यहांसे वह सीधा दिल्ली द के लिए हर 10-5 पांच मिन्ट मुझको बसे मिलें तो ये कॉंसेप्ट दो साल पहले बज़ित में घोशना हुई है हमने अभी तैय कर लिया सारी पांचो दिशाओं में जो हमारे चार बस टर्मिनल बनेंगे वो सिफ्ट होंगे और उनके लिए भी जो इशूज हैं कि उनको जमीन देनी है पुर की बस सर्विस के लिए बात करूँ मैं तो इनका यहां डिपो है आपके सांगानेर में और सांगानेर से वो इनका है बस रोड़ बेज वालों का इनको जगे चीए दूसरी तो इनको हमने कह ज़या सिवदास्पुरा की तरफ आपको हम कहीं से भी जमीन दे देंगे त यह एक बात हुई दूसरी बात हुई कि रोड पर जब हम चलते हैं तो ट्राफिक के रहां सिगनल लगता है और इसके आगे का जाम नहीं लगे एक पर लाल बत्ती होगी तो आगे के लाल बत्ती पर वो जिसी खुलता जाएगा आपने देखा या नहीं देखा मैं पिछले म लाइटें होती थी छे या साथ लाइटें चोराएगे और उसको पार करने में मिनिमम टाइम मैं क्यों कोटा में प्रोवेशनर रहा हूं उस समय आने की बात करा हूं 96 की कि मेरे को आदा घंटा 40 मिनट से कम नहीं लगता था 45 मिनट लगता था और अगर आज आप बात करें तो उस कोटा को आप 10 मिनट पर पार कर सकते हैं और वो दूर ये कम से कम 10 से 12 किलोमेटर भी तो ये क्यूं हुआ क्यूंकि एक भी चोराएगे पे हमने लाइट नहीं चाहिए लाइट थी लेकिन सिगनल फ्री चोराएग करने का एक मानिय मंत्री जी का एक बिलकुल मिशन थ चुका है कोटा को अगर आप जाके देखेंगे तो जालावाड रोड से आप जैसे ही चड़ेंगे जहां जहां भी आपको कहीं अंडर ब्रीज मिलेगा कहीं ओवर ब्रीज मिलेगा लेकिन ट्राफिक बिलकुल इतना फास्ट गती से जाता है कि वो 10 किलोमेटर आप रात के कि तॉर घृत में गता है कि तो तो यह जो सिगनल फिरी का एक आइडिया है जो कोटा में हम सक्सेस्फिल कर चुके कूल गश्यक करने की कोजिस कर रहे है और आपने पेपरों में पढ़ा होगा कि हमारा B2 Bypass जो बहुत ज़्यादा विजी रहता है उसको हम सिगनल फ्री करने के लिए काम चालू कर दिया है क्रिभी 152 करोड के आसपास का उसका टिंदर है उसके बाद उसी तौकरोड पर आपका लक्ष्मी मंदिर सिनेमा है वो जो आपका तिराया है उसको हमने शुरू कर दिया है टिंदर होकर कि आपने देखा होगा मोके पर काम चालू है एक जो मैं बात कर रहा हूँ अभी OTS का चोराया उसका भी आज कल रात कोई प्लानिंग औरितिक साथ आज या कल में उसका सिलानियास होने की टेंडर फाइनल हो गया है OTS के चोराया को भी हम सिगनल फ्री करने की गोशना करी थी उसका केंपलिमेंटेशन कर रहे है तो ये सिगनल फ्री चोराया होने से फाइदा ये होगा कि आपकी मोबिलिटी ठीक हो जाएगी इसके अलावा एक बड़ा काम सेरों के लिए जो होने जा रहा है जो होना चाहिए जिसको भारसरकार का मेंडेट है ये है उम्ता बनाना यूनिफाइड मेट्रो पोलिटिन ट्रांस्पोर्ट अथोरिटी जब तक ये उम्ता नहीं बनेगा जब तक हम अपनी अपने डपलीर अपना राग ये कहा होता है ना अपने अपने मोर्चे बजा रहे है सिटी बस तरवी से अपना काम कर रहे है मेट्रो अपना काम कर रहे है रोडवेज अपना काम कर रहे है प्राइवेट बसों का कोई अपना काम है तो ये उम्ता का एक कॉंसेप्ट है जिसका की ड्राफ्ट जब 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 थे इसमें मेट्रो में पूरा बना के भेजा हुआ है finance कुछ गई गया, finance से low में गया हुआ इस time पर Unified Metroportunity Transport Authority Transport Authority जब बन जाएगी तो जिस तरीके से आपने Beasley में रहें नहीं रहें, मैं रहाँ हूँ चार साल अंसताबी रहें, कि Beasley में एक regulatory authority है Beasley की दर्ख कितनी होनी चीहे कितनी नहीं होनी चीहे विजली कम्पनिया कैसे काम करनी चाहिए उपप वगताओं को क्या सुविदायों होनी चाहिए उपप वगताओं कर क्या अधिकार है विजली कट लगने पर क्या धंड मिलना चाहिए वो सारे के सारे power as per legal अगर हम बात करें तो वो सरकार के पास नहीं हो करके वो कम्पनियों के उपर एक authority है regular RERC, तो वो जो regulatory authority है हमारी, उसी तरीके का अगर उम्टा बन जाता है, उम्टा एक independent संस्ता होतनी, उसमें independent member होंगे, वो ही तै करेंगे कि city bus का किराया कितना रखें, city bus की mobility के लिए कितनी बसें सहर में आनी चीए पब्लिक ट्रांसपोर्ट के नाम से जो भी साधन चल रहे हैं उनका management उनके लिए क्या सुबदाएं पब्लिक को सुबदाएं देखते हैं क्या होना चीए वो सारे के सारे power उस authority के पास रहें वो independent authority authority बने और वो authority ही निर्ने करें सरकार को अगर उसमें कोई रियाएट देनी है जिसे मैं आपको बात करूँ उब्लोगताओं को हम फ्री में बिजली देते हैं किसानों को हम 95% उसका अनुदान देते हैं लेकिन कंपनियों को नुक्सान नहीं होता authority कमिशन की वज़े से कमिशन यह कहता है regulatory commission के सरकार चाहें तो free करें लेकिन पैसा वो सरकार को देना पड़ेगा अभी जैसे आज ही मैं बात करूं कि मैंटर होगा किराया बढ़ा दे या अजिताव बसका किराया बढ़ा दे तो बड़ी दिक्कत आएगी बहुत मुस्किल है अगर इस तरह की authority बन जाती उम्टा तो उम्टा ही decision लेगी फिर किराया उम्टा के तहट बढ़ गया और सरकार उसमें रियायत देना चाहती है तो जितनी रियायत मालीजे उसने पांच रुपे किलोमेटर का किराया बढ़ा और सरकार के दी तो ज्यादा है तो सरकार दे दे authority बन जाएगी तो यह फाय सर्वीस चाहर रोडवेज की बस सर्वीस हो चाहर मेट्रों की बस सर्वीस हो जाए city की सहरी JCTL हो अगर इन में हमने यह concept ला दिया कि यह कमा क्या रही है तो कमाई का साधनी नहीं है यह तो public की facility के लिए है अगर यह गाटे में भी चल रही है तो इसकी गाटे की बरपाई क करने का काम सरकार का है सरकार जितने भी ट्रेक्स वसूल करती है उनसे दो welfare काम करती है तो उसका एक portion इनकी सबसीडी के लिए भी देना होता है और राजिस्थान में हमने जैसे वो एक सहस लगा रखा है RTI DF तो उससे जो सहस से पैसा आता है उससे अनुदान हम इन सभी को द देते हैं जैपूर बस्सिर्विस को भी देते हैं और मेट्रो को भी देते हैं वो लगया है इसलिए ट्रेक्स कि उस ट्रेक्स से जितनी रासी आएगी वो इनकी सबसीडी के रुप में दी जाएगी तो मैं अब यही कहना चाहूंगा कि जैपूर में किस तरीके से हमारी अर लाओ देखने को मिलेगा इसी आसा के साथ आज आपने बुलाया और यहां आने का मोका दिया और सबको एक मंस पर एकत्रित किया उसके लिए एकनोमिक टाइम्स को उनकी पुरी टीम को यहां पदा रहे हुए सबी भाईयों बहनों को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद जहीं जहाँ